माँ माँ! अरे क्या माँ माँ कर रहा है? बकरी का बच्चा है क्या? अरे माँ, मज़ाक छोड़ो। मुझे फाइनली वो मेन चौराहे वाली दुकान मिल गई है। अब देखना, आपका बेटा दुगनी स्पीड से पैसा कमाएगा।
ओफो, ये क्या? मेरी ऑनलाइन मेकअप क्लास चल रही है। इतनी ज़ोर से क्यों बोल रहे हो आप दोनों?
अरे मेरी धर्म पत्नी जी, मेकअप क्लास बाद में करना। वो चौराहे वाली दुकान मिल गई है हमको।
अरे वाह! रुको, मैं अपनी माँ को फ़ोन लगाकर बता देती हूँ।
अरे मैं भी अपने रिश्तेदारों को बता देती हूँ, कितनी खुशी की बात है। हाँ हाँ मैं भी अपने दोस्तों को बता देता हूँ। एक हफ़्ते बाद रजिस्ट्री है।
बस, घर में खुशी का मौका था। उन तीनों ने अपने अपने फ़ोन उठाए और लोगों में बात फैलाना शुरू कर दिया। और रही सही कसर श्वेता बहू ने अपने पड़ोस में सबको बताकर कर दी। अरे वर्मा आंटी, अब हम भी जल्दी कार ले लेंगे। घर का रेनोवेशन होगा और ठाट से रहेंगे हम भी। अरे ऐसा क्या हुआ? लॉटरी बाटरी लग गई है क्या? अरे इस बार चौराहे वाली मॉल में हमको भी दुकान मिल गई है। दुकान नंबर ट्वेंटी वन, जो एकदम चौराहे पर है। अब ग्राहक बढ़ेंगे तो <laughs> आमदनी भी बढ़ेगी ही ना। अरे वाह, कितनी खुशी की बात है। मैं बहुत खुश हूँ तुम्हें इतना खुश देख के। बाकी एक बात कहूँ, सबको मत बताते फिरना। किसी की नज़र लग जाएगी तो खुशी की खबर वापस लौट जाएगी। हैं? ऐसे थोड़ी ना होता है। अब डरा रही हो। अरे सही कह रही हूँ, काली नज़र कहते हैं इस चीज़ को। जब आप किसी को कुछ बताओ और वो काम बिगड़ जाए। अरे लेकिन मैं तो तुमने सबको बता दिया ना? हाँ, फ़ोन लगा लगा के। हम्म, अब बच के रहना, काली नज़र बड़ी खतरनाक होती है। श्वेता इतनी खुश रहती है कि वो वर्मा आंटी की बात पर ध्यान ही नहीं देती, जबकि पड़ोस में और भी लोगों से खुशी की खबर शेयर करती रहती है। अगले दिन राजेश बहुत दुखी होकर घर आता है।
अरे बेटा क्या हुआ? मुँह क्यों सूजा हुआ है? मधुमक्खी ने काट लिया क्या? माँ, वो दुकान किसी और के पास चली गई। किसी ने ज़्यादा भाव लगा दिया।
अरे पर बात तो आपसे हुई थी ना उस दुकान वाले की।
हाँ, आज मैं टोकन अमाउंट देने गया था, तब मुझे पता चला कोई आकर सुबह मुझसे पहले ही ज़्यादा अमाउंट दे गया।
हम्म, काली नज़र।
क्या? क्या कहा?
वर्मा आंटी ने समझाया था कि किसी को बताना मत, वरना काली नज़र लग जाएगी।
अच्छा तुम्हें उनकी बात मान लेनी चाहिए थी।
उनकी बात मान लेती, लेकिन उसके पहले ही सबको बता चुके थे ना हम तीनों।
अरे अगली बार से ध्यान रखेंगे। कोई भी नई चीज़ होगी तो किसी को नहीं बताएँगे।
तीनों कुछ दिन ऐसे ही रहते हैं, पर एक दिन श्वेता को एक मेल आता है। राजेश, मेरा ऑनलाइन मेकअप कोर्स कंप्लीट हो गया। अब मैं खुद का पार्लर खोल सकती हूँ।
अरे वाह, अपने मोहल्ले में ही खोलते हैं। ये जो घर के सामने दुकान है ना, वहीं।
हाँ, यहाँ सस्ती भी मिल जाएगी। अगले दिन श्वेता वर्मा आंटी के पास जाती है मिठाई का डब्बा लेकर। अरे आओ आओ, कैसे आना हुआ? ज़ोर से नहीं बोलूँगी। वो सामने वाली दुकान है ना, वहाँ मैं अपनी पार्लर की दुकान खोलने वाली हूँ, उसकी मिठाई है। अरे वाह, बहुत बधाई हो तुमको। हाँ, मैं कमाने लगूँगी तो राजेश पर पूरे घर का बोझ नहीं रहेगा ना आंटी जी। हम्म, ये तो है, पर ये बता कि तूने ये बात किसी और को तो नहीं बताई ना? अरे नहीं नहीं, पिछली बार गलती कर दी थी, काली नज़र लगी किसी की और राजेश के हाथ से वो दुकान चली गई थी। हम्म, सबको मत बताना। चलो मैं चलती हूँ, कल दुकान की बात करने भी तो जाना है। अगले दिन श्वेता दुकान के लिए मालिक से बात करने जाती है।
अरे लेकिन दुकान तो हम कल रात को ही किसी को दे चुके हैं।
कल ही?
हाँ कल ही। दो दिन बाद कोई यहाँ पार्लर भी खोल लेगा। अब कहीं और दुकान देख लीजिए। अरे पर हमको भी तो पार्लर ही खोलना था। हाँ भाई ये एक ही दुकान है, आधी आधी तो नहीं दे सकता ना मैं।
राजेश और श्वेता घर पर हताश होकर आ जाते हैं। इस बार तो किसी को बताया भी नहीं था, अब किसकी काली नज़र लग सकती है? सुनो, तुमने माँ को बताया था क्या?
अरे कैसी बात कर रही हो, माँ की नज़र थोड़ी ना लगेगी। पक्का तुमने किसी को नहीं बताया था ना?
सिर्फ़ वर्मा आंटी को बताया था, उन्होंने ही मुझे किसी को नहीं बताने को कहा।
अरे यार तुम भी सही हो, मेरी माँ को नहीं बताने को कह रही हो, पर वर्मा आंटी को बताना तुम्हें ज़रूरी लगा।
अरे वर्मा आंटी ने ही तो काली नज़र के बारे में बताया था ना, वो हमेशा हमारा भला ही तो चाहती हैं।
मेरी माँ भी हमारा भला ही चाहती है।
अरे पर चिल्ला क्यों रहे हो, बात नहीं कर सकते क्या आराम से?
नहीं आता हूँ आराम से बात करना, और करना भी नहीं चाहता हूँ मैं।
दुकान जाने का दुख गुस्से में बदल गया था और राजेश और श्वेता में बात बंद हो गई थी। दो दिन बाद मोहल्ले में पार्लर का इनोग्रेशन हुआ, जिसमें मोहल्ले के सभी लोगों को बुलाया गया, पर श्वेता, राजेश और माँ नहीं जाते।
माँ, अंदर आ जाओ, क्या देख रही हो? अरे नया पार्लर देख रही हूँ अपने आंगन से।
देखो, माँ को दूसरे का सुख देखने में कितना मजा आ रहा है, मेरा दुख नहीं दिख रहा इन्हें। यहाँ मेरा पार्लर भी तो हो सकता था।
अरे चुप रहो यार, हर बात में लड़ाई क्यों ढूंढ रही हो?
राजेश और श्वेता फिर बहस करने लगते थे। तभी माँ ने दोनों को बाहर बुलाया।
अरे जरा देखो तो दुकान चलाने वाले का बोर्ड पर नाम क्या लिखा है? श्रुति वर्मा। हम्म, गाड़ी निकाल बेटा, हमें कहीं जाना है। काली नजर का इलाज कराने।
राजेश अपनी बाइक निकालता है। तीनों ट्रिपलिंग कर रहे हैं। माँ राजेश को उस मॉल वाली दुकान पर लेकर जाती है जहां राजेश अपनी दुकान खोलने वाला था।
यही दुकान लेना चाहता था ना तू?
हाँ, पर इनको भी दुखी करने लेकर आई हो क्या यहाँ पर दुकान दिखाकर? वहां काफी नहीं था।
अरे श्वेता, थोड़ा सब्र रख, अभी पता चलेगा कि हम यहाँ क्यों आए हैं। बता, इस दुकान चलाने वाले का नाम क्या है?
अनुपम वर्मा।
कुछ समझ में आया?
वो दुकान वाली श्रुति वर्मा, ये दुकान वाला अनुपम वर्मा, और हमारे पड़ोस में हमने उस दुकानों के बारे में बताया किसको था? अब वर्मा आंटी को।
मतलब वर्मा आंटी ही हमारा काम बिगाड़ रही है?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, ये बस इत्तेफाक है। राजेश अपना फोन निकालता है और श्रुति वर्मा और अनुपम वर्मा के नाम फेसबुक पर सर्च करता है, जहां ये दोनों ही वर्मा आंटी के रिश्तेदार होते हैं। श्वेता को समझ में आ जाता है कि वर्मा आंटी की ही नज़र काली नज़र है।
अब क्या करना है?
कोई भी खुशी की।